दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Voucher Entry करने का एक बहुत ही शानदार तरीका। अभी तक हम क्या करते हैं, जब भी हमको Voucher Entry करनी होती है, गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू है, यहाँ से हम वाउचर्स को सिलेक्ट करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं, हम आ जाते हैं Voucher Entry पर और यहाँ पर हमको जिस भी वाउचर में एंट्री करनी होती है हम कर लेते हैं। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको Tally Prime सॉफ्टवेयर में Voucher Entry करने का एक शानदार तरीका बताऊंगा, जिसका उपयोग करके आप बहुत ही शीघ्रता के साथ, बहुत ही आसानी के साथ कोई भी Voucher Entry कर पाएंगे। दोस्तों, आज जो मैं आपको फीचर बताने जा रहा हूं उसका उपयोग ज़्यादातर जो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं, GST प्रैक्टिशनर होते हैं, वो लोग इसका बहुत यूज़ करते हैं, अकाउंटेंट भी इसका बहुत यूज़ करते हैं। होता यह है कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट, जो जो GST प्रैक्टिशनर है, वो क्या करते हैं, ट्रेडर्स हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, सर्विस प्रोवाइडर हैं, उनके बिहाफ पर उनकी GST रिटर्न फाइल करते हैं। अब मान के चलते हैं कि मई महीने की किसी ट्रेडर्स को अपनी GST रिटर्न फाइल करनी है, तो वो क्या करेगा, जून के महीने में आएगा और सारी की सारी परचेज, सारी की सारी सेल्स और क्रेडिट नोट, डेबिट नोट आदि की सारी की सारा वो डाटा लाकर सीए या फिर GST प्रैक्टिशनर को दे देता है। अब सीए और GST प्रैक्टिशनर होते हैं, उनके पास एक फर्म तो होती नहीं है, सैकड़ों फर्में उनके पास होती हैं। तो वो इस जो डेटा उन्होंने उनको दिया है ट्रेडर्स ने, मैन्युफैक्चरर ने या सर्विस प्रोवाइडर ने, उसको शीघ्रता से उनको एंट्री करनी होती है, तो वो इस फीचर का जमकर यूज करते हैं, है ना। इसके अलावा आप किसी बड़ी कंपनी में कार्य करने जाते हैं जहां पर प्रतिदिन बहुत सारी आपकी परचेज की एंट्री होती है, बहुत सारी सेल्स की एंट्री होती है, बहुत सारी आपके बैंक से रिलेटेड एंट्री होती है, तो उसमें भी करने में आपको ये फीचर बहुत काम आएगा। इसके अलावा आपको जब भी जरूरत पड़े आप इस फीचर का यूज कर सकते हैं, यानी बिना वाउचर्स में जाए हुए आप Voucher Entry कर सकते हैं। कुछ एग्जांपल मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जिससे कि आप ओवरऑल Tally Prime सॉफ्टवेयर में इस फीचर का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैंने क्या किया, सबसे पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि मैंने परचेज की और ज़्यादातर जो मैं परचेज करता हूं वो मेरी दो सप्लायर पार्टियां हैं, हर्षित ट्रेडर्स और राघव ट्रेडर्स, उनसे परचेज करता हूं। तो मैं क्या करता हूं, Voucher Entry में नहीं जाता, सीधे मैं चलता हूं चलता हूं हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में और हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में जाकर ही मैं उनसे जो परचेज की उसकी एंट्री करता हूँ। इसके लिए गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू है और किसी भी पार्टी के लेजर में जाने के लिए मुझे यहाँ पर डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना होगा, फिर अकाउंट बुक्स को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना होगा और फिर लेजर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना होगा। तो मैंने गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू से DAL press किया, हम आ गए दोस्तों इस जगह पर। अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आप आ गए लिस्ट ऑफ लेजर्स में। इस जगह पर दोस्तों आपने जो भी लेजर क्रिएट कर रखे हैं, चाहे वो आपके सप्लायर पार्टी के लेजर हो, चाहे वो डेटर्स पार्टी के लेजर हो, है ना, या फिर आपके एक्सपेंसेस के लेजर हो, इनकम्स के लेजर हो, इसके अलावा आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड लेजर हो, सारे के सारे लेजर आपको यहाँ पर लिस्ट ऑफ लेजर्स में मिलेंगे। और जिस भी लेजर को सिलेक्ट करके आप एंटर प्रेस करके अंदर जाएंगे तो उस लेजर को लेकर आपने जो भी ट्रांजेक्शन की है वो आप उस जगह पर देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर परचेज की एंट्री करने जा रहा हूँ, परचेज वाउचर में नहीं जा रहा हूँ, सीधे जो हर्षित ट्रेडर्स का लेजर है उसमें जा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं हर्षित ट्रेडर्स का लेजर सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूँ। हर्षित ट्रेडर्स का लेजर यहाँ पर आ गया। अल्ट के साथ F2 press करके मैं ले लेता हूँ पूरा पीरियड। तो एक अप्रैल से लेकर इकतीस जुलाई के बीच में मैंने इनसे पांच परचेज किए हैं, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि मान के चलते हमारे पास बहुत सारे इनवॉइसेस हैं, हर्षित ट्रेडर्स से परचेज के, है ना। अब मैं उसकी एंट्री करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर अब मैं फीचर क्या यूज करना है वो आपको बताता हूँ। दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है कि मैं यहाँ पर अगस्त में मैंने इनसे परचेज की है और अगस्त के कुछ इनवॉइसेस है जिनकी मैं एंट्री करने जा रहा हूँ। तो मैं आगे सीधे हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में और यहीं से मैं एंट्री कर लूंगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जिस भी एंट्री को है ना आपको कॉपी करना है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, किसी भी एंट्री को कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद हमने जो परचेज की एंट्री करने जा रहे हैं अगस्त महीने की, वो हम एंट्री कर लेंगे और एंट्री करने का उसको सेव कर देंगे। तो क्या होगा, जिस एंट्री को मैंने यहाँ से कॉपी करने के लिए उठाया है वो भी बनी रहेगी और उसके अलावा उस एंट्री को कॉपी करके मैंने जो एंट्री की है पास, वो एंट्री भी अलग से शो होने लगेगी, है ना। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, आपको जो भी एंट्री है उसको आप कर्सर ले जाइए उस जगह पर, है ना, जिसको भी आपको कॉपी करना है। अब मैं मान के चलता हूँ इकतीस जुलाई वाली जो एंट्री है इसको मुझे कॉपी करना है, तो मैं लेकर आया कर्सर इकतीस जुलाई वाली एंट्री पर, ठीक है ना। देखिए मैं कर्सर इकतीस जुलाई वाली एंट्री पर लेकर आ गया, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ठीक है। इकतीस जुलाई की जो एंट्री है वो मैं लेकर आ गया और इस जगह मैं ऐसे आ गया, ठीक है ना। अब इस एंट्री को मुझे कॉपी करना है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, कॉपी करने के लिए अल्ट के साथ टू प्रेस करना है कीबोर्ड से, है ना। तो मैंने क्या किया, अल्ट के साथ टू प्रेस कर दिया कीबोर्ड से। अब मैं क्या कर रहा हूं, इकतीस जुलाई वाली जो एंट्री है इसको मैं कॉपी कर रहा हूं। कौन सी एंट्री है, देखिए इनवॉइस नंबर है दो सौ पाँच, लास्ट में आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा, है ना। अब क्या होगा दोस्तों कि इस तरह से जब हम एंट्री करेंगे तो बहुत ही फास्ट एंट्री कर पाएंगे। अब यहाँ पर क्या है, सबसे पहले मैं एफ टू प्रेस कर देता हूँ, एक अगस्त में मैं एंट्री करने जा रहा हूँ, है ना, तो मैंने एक अगस्त कर दिया। अब यहाँ पर जब आप देख रहे हैं तो सिक्सटीन डिजिट का इनका इनवॉइस नंबर है। यदि आप वाउचर्स में जाकर एंट्री करते तो आपको ये सिक्सटीन डिजिट वहां पर टाइप करने होते, इसमें आपको समय लगता। मैं क्या करूंगा, सीधे मैं यहाँ पर एंड का बटन प्रेस कर दूंगा। एंड का बटन प्रेस किया तो इसमें 16 डिजिट में शुरू के जो डिजिट है वो same to same her invoice में रहने वाले, जैसे कि एस टी ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस बाईस ऑब्लिक, है ना। तो ये अब मैं आ गया एंड पर। एंड पर अब क्या है, दो सौ पच्चीस नंबर का इनवॉइस है, मैंने एंड बटन प्रेस कर दिया, लास्ट में आ गए, दो डिजिट मैं यहाँ से मिटा देता हूँ और कर देता हूँ दो सौ पच्चीस। इसके बाद एक अगस्त मैंने यहाँ पर कर दिया। तो कितनी आसानी के साथ मैंने जो इनका 16 डिजिट का इनवॉइस नंबर था उसको यहाँ पर बदल दिया। पार्टीज अकाउंट नेम में मुझे लगाने की कोई जरूरत नहीं है, परचेज लेजर भी लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वही सब कुछ रहेगा। इसके अलावा अब हम आ गए दोस्तों स्टॉक आइटम पर, है ना। कौन कौन से स्टॉक आइटम मैंने परचेज किए थे पिछले इनवॉइसेस में, वो इसमें शो रहा है ना। अब मैं इसमें बदल भी सकता हूँ, मॉडिफाई कर सकता हूँ, इनकी डेट, क्वांटिटी, इनकी जो क्वांटिटी है, रेट है, वो सब कुछ मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ। किसी भी स्टॉक आइटम को हटा सकता हूँ और किसी भी अन्य स्टॉक आइटम को ऐड भी कर सकता हूँ। अब यहाँ पर जब हम देख रहे हैं तो अमंड, साल्ट और सुपारी, तीन स्टॉक आइटम मैंने पिछले इनवॉइस में इनसे परचेज किए थे। अब इस इनवॉइस में अमंड्स को मैंने परचेज नहीं किया है तो अमंड्स को यहाँ से हटा देते हैं। अल्ट के साथ, सॉरी कंट्रोल के साथ डी प्रेस किया, मैंने कंट्रोल के साथ डी प्रेस किया, अमंड्स स्टॉक आइटम यहाँ से हट गया। साल्ट मैंने परचेज किया, इसको रहने देता हूँ। दो सौ की क्वांटिटी में पिछले इनवॉइस में परचेज किया था, इसमें मैंने परचेज किया दो सौ पचास की क्वांटिटी में, मैंने क्वांटिटी बदल दी। रेट बीस थी पिछले इनवॉइसेस में, बीस रुपए पर किलोग्राम मैंने परचेज किया था साल्ट। अब मैं करने जा रहा हूँ इक्कीस रुपए प्रति किलोग्राम, तो मैंने यहाँ पर रेट में डाल दिया इक्कीस रुपए, है ना।
सेकंड स्टॉक आइटम है सुपारी, तो इस इनवॉइस में भी मैंने सुपारी को यहाँ पर परचेज किया है। 150 की जगह आप 100 की क्वांटिटी की है ना, 100 क्वांटिटी कर दी, दो सौ पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम, इसको मैंने मॉडिफाई कर दिया। अब यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा स्टॉक आइटम मैंने इस इनवॉइस में परचेज किया, उसको मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पर स्पेस की प्रेस की और यहाँ पर अब मैं इनसे एक और स्टॉक आइटम परचेज करने जा रहा हूँ, शुगर है ना, तो मैंने इसको शुगर को लगा दिया। शुगर मैं इनसे 500 किलोग्राम परचेज करने जा रहा हूँ, मैंने डाल दिया और इसकी रेट डाल दिया ना, और इसको मैंने इस तरह से एक्सेप्ट कर लिया। अब क्या हुआ देखिए, 31 जुलाई की जो हमारी एंट्री थी वो तो इस जगह पर शो हो ही रही है। इसके अलावा 1 अगस्त में हमने जो अभी एंट्री की है वो अलग से इस जगह शो होने लगी। क्यों? क्योंकि मैंने 31 जुलाई वाली जो एंट्री थी उसको मैंने अल्ट के साथ 2 प्रेस करके कॉपी किया था, कॉपी किया था तो वो एंट्री तो बनी ही रहेगी, कॉपी जो की थी वो एंट्री भी अलग से शो होने लगेगी, है ना। तो मैं देखिए आपको दिखा भी देता हूँ, 31 जुलाई का देखिए यहाँ पर 205 नंबर का इनवॉइस था, वो देखिए यहाँ पर 205 नंबर का हमारे पास अभी भी है। अब मैं इसको एस्केप की प्रेस करके वापस आ जाता हूँ और फिर से मुझे एंट्री करनी है, तो फटाफट से मैंने अल्ट के साथ 2 प्रेस किया, 1 अगस्त में ही एंट्री करनी है, एंड का बटन प्रेस किया, 255 नंबर इनवॉइस 255 किया, यहाँ पर 1 अगस्त ही रहने दिया और यहाँ पर जो भी स्टॉक आइटम है जो भी मुझे परिवर्तित करना था उसकी मैं रेट आदि यहाँ पर क्वांटिटी आदि परिवर्तित करूंगा, है ना। कोई नए स्टॉक आइटम आना है जोड़ सकता हूँ और कोई स्टॉक आइटम मुझे यहाँ से हटाना है तो उसको मैं हटा भी सकता हूँ। अब मुझे यहाँ पर परिवर्तन करना था, मैंने परिवर्तन किया और परिवर्तन करने के बाद यहाँ पर मैंने इसको कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसको भी एक्सेप्ट कर लिया। तीसरी एंट्री अल्ट के साथ 2 प्रेस किया, एफ टू प्रेस किया, 2 अगस्त में मैंने परचेज किए, 2 अगस्त कर दी, एंड का बटन प्रेस किया, 225 की जगह 260 नंबर इनवॉइस है, 260 कर दिया मैंने और यहाँ पर 2 8 कर दिया, साल्ट को हटा दिया कंट्रोल डी प्रेस करके, है ना। और यहाँ पर मैंने अमंड्स को परचेज किया, अमंड्स को ले लिया यहाँ पर इस तरह से, और अमंड्स को 200 की क्वांटिटी में लेने जा रहा हूँ, 200 की क्वांटिटी में ले लिया और इस तरह से मैंने इसको कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री 31 अगस्त की, अल्ट के साथ 2 प्रेस करके मैंने कॉपी किया, एफ टू प्रेस किया, यहाँ पर 31 अगस्त डाल दिया, है ना, 31 अगस्त मैंने डेट कर दी और एंड का बटन प्रेस किया। अब ये है 325 नंबर, 325 नंबर कर दिया, यहाँ पर 31 8 कर दिया, है ना। और यहाँ पर क्या है, सुपारी शुगर अमंड्स, 3 स्टॉक आइटम हो रहे हैं ना, तो यहाँ पर सुपारी शुगर अमंड्स के अलावा मैंने यहाँ पर जो परचेज किया है वो मैं बदल भी सकता हूँ इस जगह पर। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ साल्ट ले लेता हूँ, साल्ट मैंने लिया, साल्ट ले लेता हूँ, कितना कितनी क्वांटिटी में है, तो जो भी क्वांटिटी है वो मैं यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है ना। इस तरह से आप कंट्रोल के साथ ये प्रेस किया और ये एंट्री भी मैंने कर ली, है ना। इस तरह से दोस्तों आप बहुत आसानी के साथ इस एंट्री को कर सकते हैं लेजर में जाकर, है ना। अब यहाँ पर हुआ क्या कि यहाँ तो मैंने हर्षित ट्रेडर्स से परचेज की थी, अब यहाँ पर हर्षित ट्रेडर्स से जो परचेज की थी उसकी एंट्री तो मैंने कर दी, ठीक है ना। अब मैं क्या करूंगा, कुछ इनवॉइसेस हमारे राघव ट्रेडर्स के भी हैं ना, तो यहीं से मैं राघव ट्रेडर्स के लेजर में भी जा सकता हूँ, है ना। अब मैंने हर्षित ट्रेडर्स से जो भी परचेज की थी, जितने भी इनवॉइस थे वो मैंने एंट्री कर ली। अब मैं चलता हूँ राघव ट्रेडर्स के लेजर में। तो राघव ट्रेडर्स के लेजर में यानी जिस जगह पर आप जिस भी लेजर में एंट्री कर रहे हैं उसको छोड़कर आप किसी दूसरे लेजर में जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, साइड में बटन बार है, इस जगह आपको एक बटन मिलेगा, ठीक है ना, लेजर लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर F4 और लेजर लिखा हुआ है, तो आप तो या तो आप F4 press कर दीजिए कीबोर्ड से, या लेजर लिखा हुआ उस पर माउस क्लिक कर दीजिए। मैंने F4 press कर दिया, F4 press कर दिया। अब मुझे किसकी एंट्री करनी, राघव ट्रेडर्स की। मैं यहाँ से ले लूंगा Raghav traders, list of ledgers मैंने राघव ट्रेडर्स ले लिया, तो राघव ट्रेडर्स की जो भी एंट्री थी वो इस जगह पर शो हो रही है, ठीक है ना। अब राघव ट्रेडर्स में मुझे यहाँ पर एंट्री करनी है, तो राघव ट्रेडर्स की जो परचेज की एंट्री है उस परचेज की एंट्री को मैं क्या कर देता हूँ, अल्ट के साथ टू प्रेस करके मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके F2 press कर देता हूँ। इकतीस अगस्त में मैंने ये इनसे इनवॉइस लिया, इकतीस अगस्त कर दिया मैंने इस जगह पर, एंड का बटन प्रेस किया, एक सौ पचहत्तर की जगह तीन सौ अंठानवे नंबर है, मैंने तीन सौ अंठानवे नंबर यहाँ पर कर दिया, डेट इकतीस अगस्त कर दी, और यहाँ पर अमाउंट्स मैंने लिया है पाँच सौ की जगह इसमें लिया है तीन सौ किलोग्राम, तो मैंने तीन सौ किलोग्राम कर दिया। साल्ट को मैंने नहीं लिया है तो कंट्रोल के साथ डी प्रेस करके इसको हटा दिया। शुगर पाँच सौ की जगह मैंने तीन सौ किलोग्राम यहाँ पर परचेज किया, तीन सौ किलोग्राम कर दिया। सुपारी भी मैं ले रहा हूँ इस इनवॉइस में भी सौ की क्वांटिटी में सौ की क्वांटिटी कर दिया, और दो सौ पंद्रह रुपये पर क्वांटिटी है, दो सौ पंद्रह रुपये किया, कंट्रोल के साथ ए प्रेस किया, एक्सेप्ट कर लिया। तो ये देखिए इकतीस अगस्त में हमारी जो एंट्री मैंने की थी वो इस जगह पर शो होने लगी, तीन सौ अंठानवे नंबर की इस जगह देखिए आप, ठीक है ना। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी के साथ देख रहे हैं कितनी आसानी के साथ और कितनी शीघ्रता के साथ मैं एंट्री कर पा रहा हूँ, है ना। अब इसी जगह पर मैं हूँ, अब फिर से मैं क्या करता हूँ, F4 press कर देता हूँ, आ जाता हूँ हर्षित ट्रेडर्स के ही लेजर में, ठीक है, हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में आ गया इस जगह पर, है ना। अब यहाँ पर मैं केवल परचेज की एंट्री नहीं कर सकता, मैं जिस भी वाउचर में चाहूँ उस वाउचर में एंट्री कर सकता हूँ। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है, जब भी आप यहाँ पर Voucher Entry को इस तरह से करने के लिए आए तो आपको एंटर प्रेस करके नहीं खोलना है किसी भी एंट्री को। यदि आपने एंटर प्रेस करके एंट्री को खोल लिया, अभी मैंने एंटर प्रेस करके किया है और खोल लिया, फिर आप क्या करेंगे, 325 की जगह चार सौ अंठानवे नंबर इन्वेस्ट कर देंगे तो चार सौ अंठानवे वाला हो जाएगा, 325 वाला हट जाएगा। तो आपको सावधानी के साथ अल्ट के साथ टू प्रेस करके कॉपी करना है, ठीक है ना। अब ये तो हो गया, मैंने इसमें परचेज वाउचर में एंट्री कर ली, मैं चाहूँ किसी और भी वाउचर में एंट्री कर सकता हूँ, है ना। मैंने, मुझे इनसे क्रेडिट नोट मिला था तो मैं डेबिट नोट वाउचर में एंट्री करना चाहता हूँ, तो क्या करेंगे दोस्तों, आप अल्ट के साथ ए प्रेस कीजिए फ्रेश वाउचर को लाने के लिए। यहाँ पर क्या है कि डेबिट नोट का वाउचर तो है नहीं है, तो हम कॉपी नहीं कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से किसी वाउचर में एंट्री कर सकते हैं। अब मैं क्या करूंगा, डेबिट नोट वाउचर में एंट्री करनी है तो अल्ट के साथ ए प्रेस कर दूंगा। अल्ट के साथ ए प्रेस किया तो फ्रेश वाउचर में उसी तरह से आ गया जिस तरह से कि वाउचर्स में हम जाते थे और एंट्री आ जाती, एंट्री करने के लिए इस जगह पर आते थे। अल्ट के साथ F5 press कर देता हूँ, डेबिट नोट वाउचर आ गया, F2 press कर दिया और यहाँ पर दो अगस्त में मैं दो अगस्त डेट कर दिया। पार्टीज अकाउंट नेम में मैं डाल दूंगा यहाँ पर हर्षित ट्रेडर्स, हर्षित ट्रेडर्स को ले लिया और लेजर अकाउंट में ले लिया परचेज रिटर्न का लेजर। अब जो मैं यहाँ पर रिटर्न करने जा रहा हूँ, मान लीजिए अमाउंट स्टॉक आइटम मैं इसको रिटर्न करने गया था, है ना, तो उसी के एवज में हमारे सप्लायर ने हमें क्रेडिट नोट इशू किया था, तो हम डेबिट नोट में एंट्री करने जा रहे हैं। सौ की क्वांटिटी में मैंने वापस किया था, ये मैंने यहाँ पर डाल दिया और IGST को इस तरह से लगा दिया। और जिस तरह से भी आप यहाँ पर सारी डिटेल डालते हैं वो आप डिटेल डालिए और इस तरह से इसको कर लीजिए एक्सेप्ट। अब देखिए हमारी डेबिट नोट की एंट्री भी यहाँ पर आ गई। अब आगे से जब आपको डेबिट नोट की एंट्री को कॉपी करना होगा, आप अल्ट के साथ टू प्रेस कीजिए और F2 press कर देते हैं। मान लीजिए इकतीस अगस्त में एक और है तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ इस तरह से, और इसमें मैंने शुगर जो स्टॉक आइटम है उसको यहाँ पर वापस किया है सौ की क्वांटिटी में, तो वो मैंने इस जगह पर कर दिया और इस तरह से इसको भी कंट्रोल साथ ये प्रेस करके एक्सेप्ट कर लिया, तो ये परचेज रिटर्न की एंट्री भी होगी। मैंने प्रॉपर आपको एंट्री करके नहीं बताई, प्रॉपर आप एंट्री कीजिए, उसमें जो भी ओरिजिनल इनवॉइस नंबर है वो आप डाल सकते हैं ना। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर परचेज रिटर्न की एंट्री भी कर ली। अब मैं इनको पेमेंट देना चाहता हूँ तो पेमेंट की एंट्री भी मैं यहीं से कर सकता हूँ। अल्ट के साथ ए प्रेस कर दिया मैंने, है ना, और यहाँ पर F5 press कर दिया, F5 press कर दिया, पेमेंट वाउचर हमारे सामने आ गया। एक बात और आप ध्यान रखें कि जैसे आप किसी Voucher Entry को कॉपी करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि आपका जो परचेज का इनवॉइस है, जैसे कि हम इसको यहाँ पर लेते हैं परचेज का इनवॉइस, अल्ट के साथ टू प्रेस कर दिया, तो कभी कभार ये दूसरे मोड में भी ओपन हो जाता है ना, तो दूसरे मोड में ओपन हो जाता है, इसको आप बदल सकते हैं। जैसे हमने अल्ट के साथ ए प्रेस किया, है ना, अल्ट के साथ ए प्रेस किया तो कभी कभार यहाँ पर किसी दूसरे मोड में डेबिट नोट आ जाता है, तो आप क्या करें, चेंज मोड पर जाइए। चेंज मोड पर जाने के बाद आप item invoice, accounting invoice, as voucher जो भी करना चाहें वो आप कर सकते हैं, ठीक है ना। अब मुझे क्या करना है, पेमेंट की एंट्री करना है, तो मैं यहीं से अल्ट ए प्रेस कर दूंगा। अल्ट ए प्रेस किया, फ्रेश वाउचर आ गया। यहाँ से F5 press किया, F2 press किया, एक अगस्त में मैं इनको पेमेंट करने जा रहा हूँ, बैंक से पेमेंट करने जा रहा हूँ, आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट मैंने यहाँ पर लगा दिया और पेमेंट करने जा रहा हूँ हर्षित ट्रेडर्स को, हर्षित ट्रेडर्स को इस जगह पर ले लिया, एक लाख रुपए पेमेंट करने जा रहा हूँ, मैंने इस तरह से इसको पेमेंट भी कर दिया। यहाँ पर डिटेल आप डाल लेंगे, ठीक है ना। अब देखिए पेमेंट जो मैंने किया है इनको, वो पेमेंट भी इस जगह पर शो होने लगा। देखिए आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट से जो मैंने एक अगस्त को पेमेंट किया है वो देखिए इस जगह पर शो होने लगा। अब मुझे पेमेंट की एंट्री को कॉपी करना है, अल्ट के साथ टू प्रेस कर दी, क्योंकि अब यहाँ पर पेमेंट की एंट्री शो हो रही है। अल्ट के साथ टू प्रेस किया, एफ टू प्रेस किया और यहाँ पर इकतीस अगस्त कर लिया। अब जो मैं पेमेंट करने जा रहा हूँ वो इनको कैश पेमेंट करने जा रहा हूँ। मैंने यहाँ पर कैश कर दिया, हर्षित ट्रेडर्स को पच्चीस हजार रुपये में कैश देने जा रहा हूँ। तो देखिए ये एंट्री भी मैंने यहाँ पर कॉपी कर ली। अब हमारी देखिए कैश पेमेंट वाली एंट्री भी इस जगह पर शो होने लगी। देखिए इकतीस अगस्त में हमारी कैश पेमेंट की जो एंट्री की थी वो भी हमको इस जगह पर शो होने लगी, पच्चीस हजार रुपये जो मैंने पेमेंट किया है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी लेजर में जाकर ये एंट्री कर सकते हैं ना। मैंने आपको एंट्री करके बता दी, जो एंट्री आपके पास है आप उसको कॉपी कर लीजिए। जो एंट्री नहीं की है आपने पहली बार करना है तो अल्ट के साथ ए प्रेस कीजिए, फ्रेश वाउचर को लेकर आइए और वहां पर आप बदल सकते हैं, जो भी contra voucher, payment voucher, receipt voucher, किसी भी वाउचर को उस जगह पर कर सकते हैं और फिर आप उसमें एंट्री कर सकते हैं। मैं एस्केप की प्रेस करके वापस आता हूँ। अब दोस्तों फिर हम आ गए लिस्ट ऑफ लेजर में। अब लिस्ट ऑफ लेजर्स में आप किसी भी लेजर में जाकर एंट्री कर सकते हैं, मैंने बताई दिया। अब मैं चलता हूँ आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट के लेजर में, है ना। तो आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट का लेजर मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया, अल्ट के साथ F2 press किया और एंटर प्रेस कर दिया। अब यहाँ पर आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट का लेजर मैंने ओपन कर रखा है। अब इससे रिलेटेड मुझे जो भी एंट्री करनी है मैं यहीं से करूंगा। और इस तरह से जो एंट्री करते हैं दोस्तों, तो जब हम बैंक स्टेटमेंट की एंट्री करते हैं, जिस जगह आपको बैंक स्टेटमेंट की एंट्री करनी हो, तो क्या करते हैं हम, जिस भी लेजर का, जिस भी बैंक का बैंक स्टेटमेंट है उसी बैंक अकाउंट के नेम से जो लेजर मैंने क्रिएट कर रखा है उसको ओपन कर लेता हूं और यहीं से मैं बैंक लेजर में आकर और यहां पर सारी बैंक स्टेटमेंट की एंट्री कर सकता हूं या बैंक के अकाउंट से रिलेटेड एंट्री कर सकता हूं। मैं वाउचर्स में नहीं जाऊंगा, यहीं से कर लूंगा। अब देखिए यहां पर जब मैं आया हूं तो देखिए यहां पर क्या है, कॉन्ट्रा और पेमेंट वाउचर मैंने एंट्री कर रखी है ना। और अब आपको कॉन्ट्रा वाउचर में एंट्री करनी है, आप कॉन्ट्रा वाउचर को यहाँ से ले लीजिए। इसके अलावा आपको यहाँ पर पेमेंट वाउचर में एंट्री करनी है, पेमेंट वाउचर कॉपी कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पेमेंट का एक एंट्री मैंने कर रखी है तो अल्ट के साथ टू प्रेस कर देता हूँ, है ना। अब मैं इसमें करना चाहता हूँ अल्ट के साथ F2 press कर दिया मैंने और मैंने क्या किया, इसको ले लिया। अब F2 press कर देता हूँ और एक अगस्त में पेमेंट करने जा रहा हूँ, मैं पेमेंट यहाँ पर कर लिया राघव ट्रेडर्स की जगह। अब मैं हर्षित ट्रेडर्स को पेमेंट करने जा रहा हूँ, मैंने यहाँ पर हर्षित ट्रेडर्स ले लिया, है ना। और पचास हज़ार रुपये पेमेंट करने जा रहा हूँ, मैंने पचास हज़ार जगह पर कर दिया। अब देखिए ये एंट्री यहाँ पर जो भी डिटेल है वो आप डिटेल यहाँ पर डाल लेंगे, है ना। और देखिए पेमेंट की जो हमने एंट्री की हर्षित ट्रेडर्स को जो भी पचास हज़ार की पेमेंट की एंट्री की वो भी इस जगह पर शो होने लगी। अब यहाँ पर कॉन्ट्रा की एंट्री है तो आप कॉन्ट्रा की एंट्री कॉपी कर लीजिए, पेमेंट की एंट्री है पेमेंट की एंट्री कॉपी कर लीजिए। अब आपको रिसिप्ट की एंट्री करनी है ना, तो रिसिप्ट वाउचर तो यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, तो नया वाउचर लाना है, अल्ट के साथ ए प्रेस कर दीजिए। अल्ट के साथ ए प्रेस किया, पेमेंट वाउचर ओपन हो रहा है। मैं यहाँ पर F6 press कर दूंगा, रिसिप्ट वाउचर हो गया। कहाँ पर रिसिप्ट करने जा रहा हूँ मैं, आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट पर रिसिप्ट करने जा रहा हूँ, ये मैंने यहाँ पर ले लिया। और हमारा जो आ, लेजर है डेटर्स पार्टी का, है ना, तो वो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, आकाश ट्रेडर्स है हमारी डेटर्स पार्टी है, तो इससे पेमेंट मैं लेने जा रहा हूँ, रिसीव करने जा रहा हूँ आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट में, तो मैं यहाँ पर पचास हज़ार रुपये हमको देने जा रहे हैं, तो मैंने पचास हज़ार रुपये यहाँ पर कर दिया। इन्होंने हमको चेक दिया, मैंने चेक डाल दिया और जो भी इंस्ट्रूमेंट नंबर है वो मैंने इस जगह पर डाल दिया और इस तरह से मैंने इस एंट्री को कर लिया। अब रिसिप्ट वाउचर की एंट्री भी यहाँ पर शो होने लगी, देखिए अब रिसिप्ट वाउचर भी यहाँ पर आ गया है ना, जो मैंने अभी आकाश ट्रेडर्स से रिसीव की है पचास हज़ार रुपये अपने बैंक अकाउंट में आईडीबीआई में, है ना, वो इस जगह पर शो होने लगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, बैंक का जो लेजर है उसी में एंट्री कर रहा हूँ। और बैंक स्टेटमेंट की एंट्री भी जब आप करेंगे तो आप इसी जगह पर आकर कीजिए, तो आपको क्या बहुत आसानी हो जाएगी अपना कार्य करने में, है ना। अब यहाँ पर सभी हो गए, कॉन्ट्रा भी है, पेमेंट भी, रिसिप्ट भी। अब हमको क्या है, जो भी हमारी बैंक अकाउंट से रिलेटेड एंट्री है वो तीन ही वाउचर में जाएंगी, तीनों वाउचर इस जगह पर आ गए और जिस भी वाउचर में एंट्री करना है सारे वाउचर यहाँ पर उपलब्ध हो गए। आप उसको अल्ट के साथ टू प्रेस करके कॉपी कीजिए, डेट बदलिए और अमाउंट बदलिए, उसके अलावा जो भी आपको परिवर्तन करना है परिवर्तन कीजिए और आप एंट्री कर लीजिए, ठीक है ना। अब मैं एस्केप की प्रेस करके आ जाता हूं बाहर। तो मैंने आपको बता दिया कि जितने भी लिस्ट ऑफ लेजर्स में लेजर हैं उनमें आप एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा इस फीचर का यूज आपको तब भी बहुत उपयोगी साबित होगा। मान लीजिए क्या है कि आप कहीं पर कार्य करने गए और आपके सीनियर अकाउंटेंट ने काम कर रखा है उसमें, है ना, या आप कुछ एंट्रियां ऐसी होती हैं जो कि हम कभी कभी ही करते हैं, आप भूल गए कि भाई वो एंट्री मैंने कैसे की थी, है ना। तो आप क्या कीजिए, जो भी एंट्री आपको करना है उसके दो लेजर उसमें इफेक्ट हुए होंगे, तो किन्हीं भी एक लेजर में आप चले जाइए तो वो एंट्री आपको मिल जाएगी और वहीं से आप कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद आप बड़ी आसानी से काम कर पाएंगे, ठीक है ना। अब मैंने आपको बताया किसी भी लेजर में जाकर आप कर, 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 कर इस तरह का कार्य कर सकते हैं। इसके साथ आप चाहे स्टॉक समरी रिपोर्ट में जाकर भी ये कार्य कर सकते हैं। स्टॉक समरी रिपोर्ट में आए और यहाँ पर आने के बाद आपको सेल करनी है, परचेज करनी है, जो भी करनी है आप यहाँ से भी कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने कॉपी करना बताया है ना। तो आप स्टॉक समरी रिपोर्ट में भी इसी तरह से इसको यूज कर सकते हैं। इसके अलावा मैं बताता हूं आपको कि आप किसी भी रजिस्टर में जाकर भी इस तरह से यूज कर सकते हैं, Voucher Entry कर सकते हैं। गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू है, यहाँ से मैं जाऊंगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के बाद गया मैं अकाउंट बुक्स में। अकाउंट बुक्स में जब मैं गया तो यहाँ पर दोस्तों मैं आ गया रजिस्टर में। देखिए ये रजिस्टर आपका आ गया है ना। रजिस्टर में देखेंगे तो यहाँ पर contra register, payment register, receipt register, sales register, purchase register, general register, debit note register, credit note register आपको इस जगह पर शो रहे हैं, है ना।
अब यहाँ पर कॉन्ट्रा रजिस्टर की बात करें तो जो भी मैंने कॉन्ट्रा वाउचर में एंट्री कर रखी हूँ मुझे कॉन्ट्रा रजिस्टर में मिल जाएंगे ना। इसी तरह से पेमेंट वाउचर आदि जो भी यहाँ पर रजिस्टर है उन रजिस्टर में आपको उस जो लिखा हुआ है पेमेंट रजिस्टर की बात करें तो पेमेंट रजिस्टर में जब मैं अंदर जाऊंगा तो पेमेंट वाउचर में जितनी भी एंट्री मैंने आज तक कर रखी हूँ वो मुझे इस जगह पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर भी जाकर मैं एंट्री कर सकता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर परचेज रजिस्टर में चलता हूँ, है ना। परचेज रजिस्टर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया तो देखिए मंथली वाइज यहाँ पर सारी परचेज आ गई। अब आपको परचेज रजिस्टर में आकर अगर किसी Voucher Entry कॉपी करना आप कर सकते हैं। मैं इस जगह पर आ गया। अब यहाँ पर परचेज रजिस्टर में हूँ मैं, अभी मैं लेजर में नहीं हूँ, परचेज रजिस्टर में हूँ। और यहाँ पर राघव ट्रेडर्स की इकतीस अगस्त को मैंने परचेज की थी। अब मैं सितंबर में परचेज करने जा रहा हूँ। यहीं से मैं अल्ट टू प्रेस कर देता हूँ राघव ट्रेडर्स की एंट्री को सिलेक्ट करके, और यहाँ पर तीन सौ अंठानवे की जगह चार सौ पच्चीस नंबर का इनवॉइस है वो मैंने यहाँ पर कर दिया। एफ टू प्रेस किया, एक नौ मैंने डेट कर दी, यहाँ पर भी एक नौ कर देता हूँ। और इस तरह से इसको भी मैं दोस्तों इस तरह से कॉपी कर सकता हूँ। यहाँ पर देखिए इस जगह पर भी आ गया, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके पूरा पीरियड ले लेते हैं। तो एक सितंबर में अभी जो मैंने एंट्री कॉपी की राघव ट्रेडर्स की इकतीस अगस्त वाली, इकतीस अगस्त वाली भी है और एक सितंबर वाली एंट्री भी यहाँ पर सोने लगी। तो इस तरह से भी आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं परचेज रजिस्टर में आकर भी, है ना। इसी तरह से आपको जिस भी रजिस्टर में जाना है उस रजिस्टर में जाकर भी आप यहाँ पर इस तरह से एंट्री कर सकते हैं। जैसे कि अब मैं चलता हूँ यहाँ पर पेमेंट रजिस्टर में। पेमेंट रजिस्टर को सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस किया, ये पेमेंट रजिस्टर में आ गए। यहाँ पर मंथली वाइज आपको मिल जाएंगी जो भी आपने पेमेंट पेमेंट रजिस्टर में एंट्री की है। अब मैं यहाँ पर अगस्त की जो एंट्री है उसको ओपन कर लेता हूँ और अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके पूरा पीरियड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आज तक जो भी मैंने पेमेंट वाउचर में एंट्री की होंगी वो सारी की सारी इस जगह पर शो रही है। अब इस जगह पर आपको कोई भी एंट्री करनी है पेमेंट की तो आप इस जगह पर पेमेंट की एंट्री कर सकते हैं। जिस तरह से मैंने आपको बताया आप कॉपी कर सकते हैं अल्ट के साथ टू प्रेस करके, और आपको नया फ्रेश वाउचर चाहिए तो अल्ट के साथ ए प्रेस करके आप फ्रेश वाउचर भी ला सकते हैं। और ये जरूरी नहीं है कि आप पेमेंट वाउचर में हैं, यहाँ पर यहाँ पे पेमेंट रजिस्टर में हैं तो पेमेंट रजिस्टर में यदि आप हैं तो केवल पेमेंट की एंट्री कर पाएंगे, ऐसा नहीं है। आप अल्ट के साथ ए प्रेस कीजिए, है ना, और यहाँ पर रिसिप्ट वाउचर में भी एंट्री कर सकते हैं, कॉन्ट्रा वाउचर में किसी में भी एंट्री कर सकते हैं। अब वो एंट्री क्या है हो जाएगी। जैसे मैं रिसिप्ट वाउचर में यहाँ पर यदि एंट्री करने जाता हूँ, मान के चलता हूँ यहाँ पर दो अक्टूबर में मैं यहाँ पर एक एंट्री कर लेता हूँ रिसिप्ट की, है ना। मैंने कैश रिसीव किया, किससे रिसीव किया, राघव ट्रेडर से मान के चलते हैं, वो सॉरी आकाश ट्रेडर से मैं यहाँ पर रिसीव कर लेता हूँ कितना, बीस अट्ठाईस हज़ार रुपये, अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास रुपये कर दिया। इस फिगर आपको अलग से दिखे, अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास मैंने यहाँ पर कर लिया। अब रिसीव की एंट्री की है तो वो यहाँ पर नहीं दे दिख रही, लेकिन मैंने एंट्री तो कर ली है। अब वो रिसिप्ट रजिस्टर में पहुंच गई होगी। अब चलते रिसिप्ट रजिस्टर में बाहर आ गए, यहाँ पर मैं आ गया रिसिप्ट रजिस्टर में, और रिसिप्ट रजिस्टर में देखिए तो अभी जो मैंने एंट्री की थी यहाँ पर देखिए आकाश ट्रेडर्स को अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास रुपये दो अक्टूबर में जो मैंने रिसीव किए इनसे वो इस जगह पर शो होने लगी। तो ये जरूरी नहीं है कि आप जिस रजिस्टर में हैं उसी रजिस्टर से रिलेटेड एंट्री कर सकते हैं, आप कुछ और भी एंट्री कर सकते हैं। आप अगर परचेज रजिस्टर में हैं तो परचेज रजिस्टर में रहते हुए आप जो है किसी पार्टी का लेजर खोले हुए हैं, और जरूरी नहीं है कि आप उसी पार्टी के लेजर में, लिस्ट ऑफ लेजर्स में जब आप जाते हैं तो जिस पार्टी का लेजर ओपन किए हुए हैं तो जरूरी नहीं है कि उसी लेजर की एंट्री कर पाए। जैसे कि मैं यहाँ पर चलता हूँ, फिर से आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर डी ए एल में आया है ना, लिस्ट ऑफ लेजर में आ गया और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ राघव ट्रेडर्स का लेजर, है ना। तो देखिए राघव ट्रेडर्स में मैंने एक सितंबर में एंट्री की है। तो ये जरूरी नहीं कि मैं यहाँ पर राघव ट्रेडर्स की एंट्री कर पाऊंगा, मैं चाहूँ तो हर्षित ट्रेडर्स के लिए भी एंट्री कर सकता हूँ। चलिए एक एंट्री करके आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अल्ट के साथ ए प्रेस कर दिया, अल्ट के साथ ए प्रेस किया, परचेज की एंट्री है और मान के चलते हैं एफ टू प्रेस किया, एक अक्टूबर में मैं इनसे परचेज करने जा रहा हूँ। तो जो भी इनवॉइस नंबर आदि है वो मैं यहाँ पर डाल दूंगा और डालने के बाद यहाँ पर मैं ले लेता हूँ हर्षित ट्रेडर्स, है ना। हर्षित ट्रेडर्स को मैंने इस जगह पर ले लिया और हर्षित ट्रेडर्स को लेने के बाद मैं यहाँ पर स्टॉक आइटम एक कोई से भी ले लेता हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो एंट्री करने जा रहा हूँ लेजर कौन सा खोला हुआ मैं, लेजर है राघव ट्रेडर्स का और एंट्री किसी कर रहा हूँ हर्षित ट्रेडर्स का। तो ये एंट्री मैं यहाँ पर इस तरह से कर लेता हूँ, एक अक्टूबर में है छब्बीस हजार आठ सौ अस्सी रुपए की, ठीक है ना। अब देखिए इस जगह पर शो नहीं होगी वो एंट्री, क्यों, क्योंकि ये राघव ट्रेडर्स का लेजर है। अब मैं एफ फोर प्रेस कर देता हूँ, एफ फोर प्रेस करके और हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में आ जाता हूँ। हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में आया तो देखिए हर्षित ट्रेडर्स के लेजर में वो एंट्री शो होने लगी जो कि मैंने अभी एक अक्टूबर में की थी, है ना। तो आप किसी भी लेजर में हो, किसी अन्य लेजर के लिए भी आप एंट्री कर सकते हैं। और इस एंट्री को मैं आपको ओपन करके ही बता देता हूँ, ये वही वाली एंट्री छब्बीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये वाली, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं। बेहद सावधानी के साथ आपको इसको यूज़ करना है और उसके अलावा आप बहुत ही आसानी के साथ अपनी एंट्री को कर पाएंगे, शीघ्रता के साथ कर पाएंगे और मास्टर की तरह आप इस फीचर का यूज़ कर पाएंगे। थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए तो आप इसमें निपुण हो जाएंगे। मैं समझता हूं आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। धन्यवाद।